दोस्तों जंगली सुवर एक तरह के सुवर की परजाती होती है जो की एशिया और यूरोप में पाय जाते हैं जंगली सुवर की खाल बहुत मोटी होती है और इनके शरीर पर जो थोड़े बहुत बाल रहते हैं वे बहुत कड़े होते हैं इनका थूथन आगे की तरफ चप्टा रहता है जिसके भीतर मुलायम हड़ी का एक चक्रसा रहता है जो की थूथन को कड़ा बनाय रखता है इसी थूथन के साथ ये जमीन को खोद डालते हैं और भारी-भारी पत्रों को असानी से उलड़ देते हैं जंगली सुवरों के लंबे दात उनकी आत्मरक्षा के लिए हधियार साबित होते हैं ये दात इतने मजबूत और तेज होते हैं कि जंगली सुवर अपने दातों से घोडों तक का पेट फार सकते हैं जंगली सुवर के उपर के दात तो बाहर निकल कर उपर की और घुमे रहत जब ये अपने जबड़ों को बंद करते हैं तो ये दोनों दात आपस में रगड़ कर हमेशा तेज और नुकिले बने रहते हैं। दोस्तों इस दुनिया में बहुत से जगें हैं जहां की अलग-अलग मानेताएं होती हैं। कुछ लोगों का मानना है कि जंगली सुवर के दात बहुत काम आते हैं। और उन से इनके चलने में किसी तरह की मदद नहीं मिलती है। जंगली सुवर की सूंगने की शक्ती बहुत तेज होती है। जिसकी सहायता से ये जमीन के अंदर की चीजों को आसानी से सूंग कर खोद कर निकाल लेते हैं। इनके मुख्य खुराक, कंद मूल, गन्ना और अनाज होता है। लेकिन इसके अलावाईये कीडे मकोडे, केचुए और छोटे सरिस्रिप भी खा लेते हैं। जंगली सुवर का शिकार उसकी शक्ती, गती और भैंकरता के कारण पुराने जमाने से ही जंगली सुवर पीछा करके शिकार किया जाने वाला सबसे पसंदिदा जानवर रहा है। यूरोप और भारत के कुछ हिस्सों में अब धी कुट्टों की मदद से इनका शिकार किया जाता है। लेकिन भालों के अस्थान पर अब बंदुक का उपयोग किया जाता है। यूरोप में जंगली सुवर राजसी शिकार के चार पशों में से एक हैं। यूरोपिये देशों में जंगली सुवर को वाइल्ड बोर भी कहा जाता है। यहां जंगली सूरों में सबसे बड़ा होता है इनके शरीर पर कड़े बाल होते हैं इनका रंग धूसर काला या भूरा होता है और कंधे तक इनकी उचाई 90 cm तक होती है अकेले रहने वाले बोढ़े नरों को छोड़कर जंगली सूर जुंडों में रहना पसंद करते हैं दोस्तों मैंने आपको जंगली सूर के बारे में कुछ रोचक जनकारिया दी तो ऐसी जनकारी के लिए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद